जगत में प्रतेइक वेक्ति को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्य होती जैसे कोई बहुत तेजी से दौड नहीं पाता तो कोई अधिक भार नहीं उठा पाता कोई आसाध्धे रोग से पीड़ित रहता है तो कोई बड़े हुए पाठों को स्मरण में नहीं रख पाता है ऐसे अनेकों धारन और भी है कि आप किसी ऐसे वेक्ति को जानते हैं जिसे सब कुछ प्राप्पों और हम जीवन की उस एक निर्बलता को जीवन का केंद्र मान कर जीते हैं इस कारणवश रिदे में दुख और असंतोष रहता है सदा निर्बलता मनुष्य को जन से अथ्वा संजोग से प्राप्त होती किन्तों उस निर्बलता को मनुष्य का मन अपनी मर्यादा बना लेता है किन्तों कुछ वेक्ति ऐसे भी होते हैं जो अपने कि यह आपने कभी विचार किया है। कि भविश्य का दूसरा नाम है संघर्ष रुदे में आज एक्षा होती है और यदि पूर्ण नहीं हो पाती तो रुदे भविश्य की उजना बनाता है भविश्य में एक छापून होगी ऐसी कल्पना करता रहता है किन्तु जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शन का नाम है और फाट इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव है पर हम यह जानते हुए भी इतना सा सक्ते समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के स्मरणों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम योजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदि हम भिदे में उतार ले कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हैं हम तो केवल भैरे और साहस के साथ भुष्य को आलिंगन दे सकते हैं स्वागत कर सकते हैं भविश्य का तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा स्वयम दिचार कीजे ज्ञान प्राप्ती सदा ही समर्पन से होती है यह हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है क्या हमने कभी विचार किया मनुष्य का मन सदा ही ज्ञान प्राप्ती में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है कभी पढ़ाए होए पाठों पर संदेह जनता है और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंड मन को अहंकार से भर देता है नहीं क्या ऐसा नहीं होता न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाते मन की योग्य स्थिती केवल समरपन्ड से निरमित होती है समरपन मनुष्य के अहंकार का नाश करता है एर्षा अहत्व कांख्शा आधी भावनाओं को दूर कर प्रदे को शान्त करता है और मन को एकाग्र करता है वास्तव में ईश्वर की स्रिष्टी में ना ज्यान की मर्यादा है ना ज्यानियों की गुरु दत्ता त्रे ने तो गाय और श्वान से भी ज्यान प्राप्त कर लिया था अखात वशे ब्रह्म ज्ञानका हो या जीवन के ज्ञानका या गुरु कुल में प्राप्त होने वाले ज्ञानका उसकी प्राप्ती के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं?